पौड़ी में राज्य स्तरीय फुटबॉल प्रतियोगिता का शुभारंभ मंडल मुख्यालय के कंडोलिया मैदान में हो गया है। बता दें कि जिला पंचायत अध्यक्ष शांति देवी ने फुटबॉल खेल प्रतियोगिता का विधिवत शुभारंभ किया। इस दौरान उन्होंने खेल प्रतियोगिता में हिस्सा ले रहे खिलाड़ियों से मुलाकात की और उनका हौसला बढ़ाया। अध्यक्ष शांति देवी ने कहा कि खेल हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग है और पौड़ी में तो फुटबॉल को बहुत प्रेम दिया जाता है। इस दौरान खेल अधिकारी अनूप बिष्ट ने कहा कि राज्य स्तरीय फुटबॉल प्रतियोगिता में प्रदेश भर से आए 16 टीमें इसमें प्रतिभाग कर रही है। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि अल्मोड़ा जिले को छोड़कर सभी जनपदों के खिलाड़ी इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेंगे। उन्होंने कहा कि यह प्रतियोगिता आगामी 7 दिसंबर तक आयोजित की जाएगी। पौड़ी से मुकेश बचेती की रिपोर्ट।
ये आज राज्य स्तरीय फुटबॉल प्रतियोगिता आज हमारे जनपद में यहाँ पर हो रही है, जिसमें बारह जनपदों के सभी बच्चों ने यहाँ पर प्रतिभाग किया है। टोटल यहाँ पर सोलह टीमें प्रतिभाग कर रही है, जिसमें से कि तीन हमारे जनपद पौड़ी के हमारे बच्चे यहाँ पर प्रतिभाग कर रहे हैं। मैं पहले तो बहुत बहुत बधाई देती हूँ इन सभी प्रतिभा बच्चों को, उनके उज्जवल भविष्य की कामना मैं करती हूँ यहाँ पर, और धन्यवाद दूँगी अपने खेल मंत्री रेखा आर्य जी को कि आप हमारे युवाओं के बारे में इतना सोचते हैं, इतना उनके बारे <clears throat> खेल के बारे में आप इतना तत्पर रहती हैं।
ये राज्य स्तरीय आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन खेल विभाग द्वारा आज दिनांक चार तारीख से चार दिसंबर से सात दिसंबर के मध्य खेल विभाग द्वारा किया जा रहा है, जिसमें कुल सोलह टीमों ने प्रतिभाग किया है। जिसमें जनपद बारह जनपदों की टीमों के साथ साथ इस जनपद की तीन टीमों ने प्रतिभाग किया है और देहरादून से दो टीमें, जिसमें देहरादून जनपद और देहरादून हॉस्टल की टीमें, इस प्रकार कुल मिला के सोलह टीमों ने इस प्रतियोगिता में प्रतिभाग किया।